बिस्मिल्ला रवार रहीम असलाम ऐले कुम मेरी बहुत ही प्यारी सी यूट्यीब की फैमली अलापागा आपको खुश रखे अबाद रखे इस बहुत ही प्यारी सी दुआ के साथ आज जो मैं आपके साथ रहसे की लगए है तो आपने लाइक का बटन और सब्सक्राइब का बटन जरूर प्रेस कर देन चने अपने किचन में चल दे और आपके लिए मज़िदार किसम के लहुरी चने तीयार करें चने और अंडे का सालन बनाने के लिए सबसे पहले चूले पर हमने कढ़ाई रख लिए इसके अंदर हम डालेंगे ऑई और हमने डालेंगे 6-7 टेबल स्पून ये दिखे और आज कढ़ाने तक ये देकरा मसाला हमारा सारा अच्छे से कढ़ा आगे बहुत अच्छी खुश्पुआ रही है अब हम इसमें 1 टेबल स्पून पिसा धनिया वन टेश्पून पिसी लाल मिर्च हल्दी हाफ टीश्पून सॉल्ट नमक यानि के आपके टेस्पून थाबिगे डा अब हम इसके अंदर एड करेंगे एक अदर दर्व्याने साइस की क्यास इसका मैंने पेस्ट बना लिया था पानी डाल देंगे इसके अंदर दो अदर टिमार्टर उसका भी मैंने पेस्ट बना लिया था ये ये डाल देने के बाद इसको अच्छे से मसाले को भूना है ये चनने बिखे लिए एक दो घंटे के लिए और फिर मैंने थोड़ा सा मीठा सोटा डाल कर इसको मैंने गला लिया था चनने हमारे ऐसे सॉफ्ट होने चाहेंगे इस तरह करके देखें बिलकुल सॉफ्ट इस ठीक है चलें अब अपना स्टैप नेक्स स्टैप स्टार्ट एक देखें अब यह जो चनने थे यह मैं इसके अंदर एड कर दूंगी सारे यह देखें चनने अट कर देने के बाद एक कप पूरा इसमें पानी डाल दूंगी अब हम इसके अंदर एट करेंगे फ्राइट किये वे एग ये देखें पहले अंडो को बाल लिया था फिर थोड़े से तेल में इसको फ्राइए कर लिए अगर अगर आपको वीडियो पसंद आती हैं तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत भूला करें हो बैल आइकन को भ से पहरी चने हमारे तयार हो रहे हैं अब हमने इस पे लेड लगा के इसको दस से पंडरा मिंट तक के लिए रख देना है लोटू मीडियम ही तक प्राइब ना जो चुके हैं अब हम अपनी लेड उठाटे हूं मजिदार किसम का आपको सर्प्राइस मिलेगा ये रेखिए ह चना अंडा तयार है वितकरी अब हम इस पे हरादन या थोड़ा सा डालेंगे और पिसा हुआ गरम मसाला हाउप टीज दूँ ये रेखिए मज़ितार किसम के अच्छी खुश्बु आरिया व्यकीन करें ये रेखिए ग्रेवी इसकी बस इस तरह होनी चाहिए रेखिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आपने लाइक शियर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करने ताकि आएंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके फिर किसी अच्छी सी वीडियो के साथ हाजिर होंगे याद रकिगा पना खेल रकिगा आला अपिस